Hello students, welcome to the PNT coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले हैं class six science chapter one food its sources and components का नेक्स्ट क्वेश्चन, जिसमें बोला गया है what do you get from the vegetables. तो इस क्वेश्चन का मतलब है व्हाट यानी क्या, डू यू यानी कि आप, गेट यानी कि लेते हो, फ्रॉम द यानी कि से, vegetables यानी कि सब्जियों से। तो आप क्या लेते हो या आपको क्या मिलता है vegetables से। तो चलिए देखते हैं इसके आंसर को। Vegetables are rich source of vitamins, minerals and roughage. तो इसका मतलब है स्टूडेंट्स, जो vegetables होते हैं, जो सब्जियां होती हैं, उनमें बहुत ज्यादा जो है विटामिन्स प्रेजेंट होते हैं। रिच यानी कि बहुत ज्यादा, सोर्स यानी कि जो चीजें हमको उससे मिलती है। तो vegetables से हमको बहुत ज्यादा जो चीजें मिलती है वो है विटामिन्स मिलते हैं, मिनरल्स मिलते हैं एंड रफेज मिलते हैं। विटामिन्स आपको पता है बहुत सारे विटामिन्स होते हैं। मिनरल्स यानी कि स्टूडेंट्स, वैसे तो हमने आपको पिछले वीडियोस में पढ़ा के आए हैं कि मिनरल्स क्या होते हैं, जो अर्थ में प्रेजेंट होते हैं एंड खाने की चीजों में प्रेजेंट होते हैं, जो कि हमारे बॉडी के लिए बहुत जरूरी होते हैं, जैसे कि आयोडीन, कैल्शियम और भी ऐसे बहुत सारे मिनरल्स होते हैं जो कि हमारी बॉडी को चाहिए ही होता है, वो गए मिनरल्स। इसके अलावा रफेज, रफेज यानी कि जिनमें फाइबर्स प्रेजेंट होते हैं, जैसे कि फ्रूट्स हो गए, vegetables हो गई, सब्जियां हो गई, नट्स, फलीदाने वगैरह हो गए, सीड्स, बीज वगैरह हो गए। तो ये सब चीजें जो है वो हमारी बॉडी के लिए बहुत जरूरी होती हैं और ये हमको मिलती हैं vegetables से। ओके, तो यही बोला गया vegetables में बहुत ज्यादा मात्रा में विटामिन्स होते हैं, मिनरल्स होते हैं और रफेज होते हैं। इसके अलावा most vegetables are naturally low in fat and calories. तो अक्सर मोस्ट यानी कि बहुत सारी vegetables ऐसी होती हैं जिनमें नेचुरली यानी कि जैसे उसको भगवान ने बनाया है, ओके, नेचुरली जैसी चीजें हैं उनमें फैट जो है, फैट और कैलोरीज जो है वो कम होती है। इसलिए वेजिटेबल खाने से जनरली मोटापा नहीं आता है क्योंकि उसमें फैट कम होता है, उसमें कैलोरीज कम होती है। Okay, then vegetables are rich in potassium that can help to maintain healthy blood pressure. Vegetables जो हैं, जो सब्जियां हैं, उनमें बहुत ज्यादा मात्रा में, रिच यानी कि बहुत ज्यादा मात्रा में, बहुत ज्यादा क्वांटिटी में पोटेशियम होता है। पोटेशियम क्या है स्टूडेंट्स? एक तरह का मिनरल है जो कि हमारी बॉडी के लिए बहुत ज्यादा जरूरी होता है। और ये जो पोटेशियम है ये एक्चुअली हेल्प करता है हमारे बॉडी का ब्लड प्रेशर को ठीक रखने के लिए। ओके, मेंटेन करता है ये कि हमारे बॉडी का जो ब्लड प्रेशर है, जो बीपी बोलते हैं ना, तो बीपी ब्लड प्रेशर को ठीक रखने के लिए पोटेशियम मिनरल जो है वो बहुत ज्यादा जरूरी होता है स्टूडेंट्स। ओके, तो कुल मिला के vegetables से हमको क्या क्या मिलती है? विटामिन, मिनरल, रफेज, कम फैट, कम कैलोरी और पोटेशियम ज्यादा मिलता है, जिससे हमारा बॉडी का ब्लड प्रेशर ठीक रहता है। ओके स्टूडेंट्स, आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक जरूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।